डालते हैं brokerage report पर और आज SBI Card फोकस में रहेगा। Incred की रिपोर्ट आई है जिसके चलते आज एक असर देखने को मिल सकता है SBI Card पर। टारगेट प्राइस घटा दिया है, डबल डाउनग्रेड जहां पर देखने को मिले, रेटिंग भी घटा दी है, रिड्यूस से घटाकर ऐड की दी है, ऐड से घटाकर रिड्यूस कर दिया है और जो लक्ष्य है वो भी हजार रुपए से घटाकर 600 का लक्ष्य अब इस स्टॉक में देख रहे हैं SBI Card में। कल हालांकि हमने कल की रिकवरी देखी थी, आरबीआई ने जो फैसला लिया था उसका असर स्टॉक में दिखा था, एक डाउनसाइड था, लेकिन कल एक रिकवरी आई थी। लेकिन आज ये जो रिपोर्ट आई है इसका असर आज स्टॉक में पड़ सकता है। अब बात करते हैं JP Morgan की जो रिपोर्ट आई है वो है कच्चे तेल पर, ऑयल पर, और इनका कहना है कि 2024 जो बचा हुआ महीना है उसमें कच्चे तेल की चाल सपाट रह सकती है। 2025 में ये कह रहे हैं कि यहाँ से 10% का डाउनसाइड कच्चे तेल में एक्सपेक्टेड है। तो एक बड़ी गिरावट देख रहे हैं 2025 में क्रूड की कीमतों में। JP Morgan की तरफ से रिपोर्ट आई है, इसका असर आज ऑयल मार्केटिंग कंपनियों पर पड़ सकता है, यहाँ नजर रखिए। सनटेक रियल्टी पर मोतीलाल ओसवाल ने रिपोर्ट अपनी जारी की है जिसमें कि खरीदारी की राय के साथ अपनी कवरेज शुरू की शुरुआत की है और टारगेट देख रहे हैं 640 का, तो ये आज फोकस में रहेगा। Macquarie की रिपोर्ट आई है इंडिया हेल्थ केयर पर, काफ़ी सारे स्टॉक्स में इन्होंने कवरेज अपनी दिखाई है और कुछ स्टॉक्स पे सतर्क भी है। कुछ जो बड़े पॉइंट्स हैं इसके वो हम आपके सामने रखते हैं एक एक करके। अगर India health care industry sector की बात करें तो इन्हें सन फार्मा, औरोबिंदो फार्मा, डॉक्टर रेड्डीज और ल्यूपिन ये तमाम कंपनियां पसंद आ रही हैं। और अगर डोमेस्टिकली फोकस्ड कंपनियों की बात करें तो मैनकाइंड फार्मा और एरिस लाइफ साइंसेज जैसी कंपनियां अच्छी लग रही हैं। जाइडस लाइफ साइंसेज और एल्केम लैब्स पर कॉशियस नजरिया है, सतर्क नजरिया है इनका। ये है क्रक्स इस रिपोर्ट का, तो इन तमाम कंपनियों पर आप नजर रखिए। और आखिर में बात करते हैं बैंकों की, यहाँ पर भी कुछ रिपोर्ट्स आ रही हैं जिसमें कि आरबीआई रेगुलेशन का असर इनका कहना है कि बैंकों पर देखने को मिल सकता है। लॉन्ग टर्म के लिए ठीक नज़र आ रहा है, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए थोड़ा लोन ग्रोथ पर असर पड़ सकता है। ये बैंकिंग सेक्टर पर Macquarie की रिपोर्ट आई है। तो ये कुछ रिपोर्ट्स हैं, इन पर आप नज़र रखिए।